H S C C E T paper 2022 जो आपके एग्ज़ाम होने हैं फरवरी और मार्च के अंदर, चाहे I T instructor की बात करूं, महिला सुपरवाइजर की, फूड सप्लाई इंस्पेक्टर की, या ग्राम सचिव पटवारी या Cooperative society के। तो हमने सीरीज़ शुरू कर रखी है haryana gk के मॉक टेस्ट की। तो आज हमारा मॉक टेस्ट सेकंड होगा। जितने मॉक टेस्ट लगाओगे आप Hssc के अंदर एग्ज़ाम के अंदर स्कोर अपना बेहतरीन कर सकोगे। जो Exam date आपकी वो फरवरी और मार्च के, फरवरी लास्ट या मार्च के फर्स्ट वीक के अंदर होनी है। चलिए बात कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्राचीन काल में हरियाणा राज्य अन्य किस नाम से जाना जाता था? जितने भी क्वेश्चन होंगे एग्जाम कॉर्नर से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। प्राचीन काल में हरियाणा राज्य को किस नाम से जाना जाता था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ब्रह्म प्रदेश भी कहा जाता था, ब्रह्मा की उत्तर वेदिका भी कहा जाता था और ब्रह्म ऋषि प्रदेश भी कहा जाता था। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा की स्थापना कब हुई थी? तो हरियाणा की स्थापना है 1 नवंबर 1966 को हरियाणा राज्य की स्थापना हुई थी, पंजाब से अलग होकर। बात कर लेते हैं हरियाणा में कितने ज़िले थे, और यहीं पर बात करूं जब हरियाणा की स्थापना हुई थी तो उस टाइम हरियाणा के अंदर 7 ज़िले थे, घर जम्मू कश्मीर के अंदर, यानी कि शॉर्ट ट्रिक है इसकी, घर है वो जे एंड के में, यानी जी से गुरुग्राम, एच से हिसार, ए से अम्बाड़ा, आर से रोहतक, जे से जींद, के से करनाल और एम से महेंद्रगढ़। यहीं पर बात कर लेते हैं हरियाणा में कुल कितने ज़िले हैं। हरियाणा में अब टोटल 22 ज़िले हैं और अपना आंसर कमेंट करके बताओ 22वां ज़िला कब बना था और कौन सा बना था। यहीं पर बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा में उपमंडल, हरियाणा में उपमंडल की संख्या कितनी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन है बी, यानी कि 74 उपमंडल हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का प्रथम राज्यपाल कौन था? जब हरियाणा की स्थापना हुई थी उस टाइम हरियाणा के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो अपना आंसर कमेंट करके बताओ। उस टाइम हरियाणा के जो राज्यपाल थे धर्मवीर थे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का प्रथम मुख्यमंत्री, हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? Hssc के अंदर बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन है और एग्जाम कॉर्नर से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा भगवत दयाल शर्मा हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे। बात कर लेते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के अंदर हरियाणा का कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा में, हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर सी, 21वां स्थान है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? यानी कि हरियाणा के अंदर सर्वाधिक क्षेत्रफल के एक एरिया के अकॉर्डिंग बात करें तो कौन सा जिला है सर्वाधिक क्षेत्रफल में? तो सिरसा जिला है। कौन सा जिला है? सिरसा जिला है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा होगा? हरियाणा का सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला, अपना आंसर कमेंट करके बताओ, सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फरीदाबाद है, वो हरियाणा का सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है। और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम के अंदर बार बार आने की पूरी पूरी संभावना होती है। हरियाणा का सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? हरियाणा के अंदर सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो अपना आंसर कमेंट करके बताओ, हरियाणा के अंदर सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन ए, फरीदाबाद के अंदर जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का सबसे कम जनसंख्या वाला, वो तो था ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला तो हो गया फरीदाबाद, और कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? पंचकुला। और पंचकुला के अंदर सबसे ज़्यादा वन, यानी सबसे ज़्यादा वन किस जिले के अंदर पाए जाते हैं? तो पंचकुला के अंदर। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो भारत में हरियाणा का कौन सा स्थान है? क्षेत्रफल की दृष्टि से बात की थी वो तो पहले, अब है जनसंख्या की दृष्टि से। तो जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो हरियाणा का अठारहवां स्थान है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का राजकीय खेल, हरियाणा का राजकीय खेल है, अपना आंसर कमेंट करके बताओ हरियाणा का राजकीय खेल कौन सा है? तो कुश्ती सभी को बताया, ऑप्शन नंबर ए। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और जो भी क्वेश्चन आपको आते हैं अपना आंसर कमेंट कर दिया करो, और साथ में लास्ट में अपना स्कोर बताना कितने आपके क्वेश्चन ठीक थे। हरियाणा का राजकीय पशु कौन सा है? हरियाणा का राजकीय पशु कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना काला मृग यानी काला हिरण। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हरियाणा का राजकीय पक्षी। राजकीय पक्षी की बात करें तो राजकीय पक्षी है अपना काला तितर नहीं है, काला तितर आएगा। काला तितर यानी ब्लैक फ्रैंकलिन, इंग्लिश में भी कई बार पूछ लेते हैं ब्लैक फ्रैंकलिन, यानी कि हरियाणा का राजकीय पक्षी काला तितर। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर सोलह, उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर भारत के स्वतंत्र होने के बाद हरियाणा किस प्रांत का भाग था? तो स्टार्टिंग के अंदर ही बताया था अपना, आप अपना आंसर कमेंट करके बताओ। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत आज़ाद होने के बाद हरियाणा किस प्रांत का भाग था? तो पंजाब से अलग हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का कौन सा स्थान अग्रगण की राजधानी था? बहुत बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है। हरियाणा का कौन सा स्थान अग्रगण की राजधानी था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अग्रवा, और अग्रवा हरियाणा के हिसार जिले के अंदर स्थित है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध हरियाणा के किस स्थान पर लड़ा गया था? महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध हरियाणा के किस स्थान पर लड़ा गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर डी, कौरव और पांडवों के बीच महाभारत का युद्ध लड़ा गया था। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
अप्रैल 1919 के दिन गांधी जी हरियाणा में कहाँ से गिरफ्तार हुए थे? अप्रैल 1919 के दिन गांधी जी हरियाणा में कहाँ से गिरफ्तार हुए थे? कम से कम पाँच से छः बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आ चुका है ये, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर डी, पलवल के स्थान पर गांधी जी हरियाणा के अंदर गिरफ्तार हुए थे। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा के उत्तर में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश स्थित है? यानी हरियाणा के उत्तर के अंदर कौन सा प्रदेश स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर सी, हिमाचल प्रदेश है, वो हरियाणा के उत्तर के अंदर है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 21, हरियाणा के पश्चिम में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश स्थित है? यानी उत्तर के अंदर तो था हिमाचल प्रदेश है और पश्चिम के अंदर कौन सा हो जाएगा? यानी ट्रिकी हो जाएगी, पी से पश्चिम और पी से पंजाब। पश्चिम के अंदर कौन सा है? पंजाब। चलिए बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा की आबादी निम्नलिखित में किस प्रदेश में सबसे अधिक है? हरियाणा की आबादी निम्नलिखित में से किस प्रदेश से अधिक है? तो हरियाणा की जो आबादी है इन सभी से अधिक है, यानी सिक्किम से, नागालैंड से और अरुणाचल प्रदेश से। तो राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति भाग सबसे बड़ा है? हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति भाग सबसे बड़ा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर सी, मैदानी भाग है वो सबसे बड़ा है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा की सबसे प्राचीन व प्रमुख नहर कौन सी है? हरियाणा की सबसे प्राचीन और प्रमुख नहर कम से कम भी छः से सात बार क्वेश्चन एग्जाम के अंदर रिपीट हुआ है। हरियाणा की सबसे प्राचीन और प्रमुख नहर कौन सी है? तो पश्चिमी यमुना नहर है जो ताजेवाड़ा हथिनीकुंड से निकलती है, यानी यमुना नगर से। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हरियाणा के निम्नलिखित में किस जिले के अंदर लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है? हरियाणा के निम्नलिखित में किस जिले के अंदर लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अपना ऑप्शन नंबर सी, यमुनानगर के अंदर लाल चेस्टनट मिट्टी पाई जाती है। और ये जितने भी सारे के सारे क्वेश्चन थे एग्जाम कॉर्नर से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थे। कहीं ना कहीं आपको अगर डेली आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो आप आराम से अपना स्कोर अचीव कर सकते हो। अब बता दें आपको HSSC CET के पेपर के लिए 2022 जो आपका फरवरी और मार्च के अंदर होना है, उसके लिए हमने कंप्यूटर की सीरीज भी शुरू कर रखी है, जो क्लास आपको आज दो तीन घंटे बाद में अपलोड कर दी जाएगी। कंप्यूटर का मॉक टेस्ट इस चैनल पर हर रोज़ आपको एग्जाम से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी दी जाती है। चाहे मैं बात करूं कंप्यूटर की क्लास की, मॉक टेस्ट की, वो भी सीरीज शुरू की है। इसी के साथ में साइंस की मॉक टेस्ट की भी सीरीज आज की क्लास अपलोड कर दी जाएगी। और जिसने भी haryana gk का मॉक टेस्ट 1 नहीं देखा है तो उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, वो भी देख लें। सारे के सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम कॉर्नर से बहुत ही इंपॉर्टेंट करवाए जा रहे हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में नोटिफिकेशन बेल दबा दें, जैसे ही हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिल जाएगी।